प्रिष्ट संख्या छे नमक का दारोगा जब नमक का नया विभाग बना और इश्वर प्रदत वस्तु के व्योहार करने का निशेद हो गया तो लोग जोरी छीपे इसका व्यापार करने लगे अनेक प्रकार के छल प्रपंचों का सूत्र पाथ हुआ कोई घूस से काम निकालता था तो कोई चलाकी से अधिकारियों के पाव बारा थे पटवारी गिरी का सर्वसम्मानित पद छोड़ छोड़ कर लोग इस विभाग की बरकंदाजी करते थे इसके दारोगा पद के लिए तो वकीलों का भी जी लल जाता था यह हुआ समय था जब अंग्रेजी शिक्षा और इसाई मत को लोग एक ही वस्तु समझते थे फार्सी का प्राबल ले था प्रेम की कथाएं और श्रिंगार रस के काब बे पढ़कर फार्सी दा लोग सर्वोच पदों पर न्यूक्त हो जाया करते थे मुंसी वंसी धर्भी जुलेखा की विरह कथा समाप्त करके मजनु और फरहाद के प्रेम वृतांत को नल और नील की लड़ाई और अमेरिका के अविश्कार से अधिक महत्व की बातें समझते हुए रोजगार की खोज में निकले उनके पिता एक अनुभवी पुरुष्ट है समझाने लगे बेटा घर की दुरदशा देख रहे हो रिन के बोज से दबे हुए हैं लड़कियां हैं वह घास फूस की तरह बरती चली जाती हैं मैं कगारे पर कब रिक्ष हो रहा हूँ ना मालूम कब गिर पड़ू अब तुम ही घर के मालिक मुखतार हो नौकरी में ओहदे की और ध्यान मत देना यह तो पीर का मजार है निगाह चड़ावे और चादर पर रखनी चाहिए ऐसा काम ढूड़ना जहां कुछ उपरी आये ह मासिक वेतन तो पूर्ण मासि का चांद है जो एक दिन दिखाई देता है और घर्टे घर्टे लुप्थ हो जाता है उपरी आये बहता हुआ स्रोत है जिससे सदे और प्यास बुझती है वेतन मनुष्य देता है इसी से उसमें वृद्धी नहीं होती उपरी आमदनी इश्वर देता है इसी से उसकी बरकत होती है तुम स्वयम विद्ध्वान हो तुम्हें क्या समझाओं इस विशे में विवेक की बड़ी आवर्शक्ता है मनुष्य को देखो उसकी आवर्शक्ता को देखो और आवसर को देखो उसके उपरांत जो उचित सम पंजो वो करो गरज वाले आदमी के साथ कठोरता करने में लाभी लाभ है लेकिन बे गरज को दाओं पर पाना जरा कठीन है इन बातों को निगाह में बांध लो यह मेरी जन्म भर की कमाई है प्रिष्ट संख्या साथ इस उपदेश के बाद पिताजी ने आशिरवाद दिया वनशिधर आग्याकारी पुत्र थे ये बातें ध्यान से सुनी और तब घर से चल खड़े हुए इस विस्त्रित संसार में उनके लिए धैर ये अपना मित्र बुद्धी अपनी पत्प्रदर्शक और आत्माव लंबन ही अपना सहायक था लेकिन अच्छे शकुन से चले थे जाते ही जाते नमक विभाग के दारोगा पद पर प्रतिष्ठित हो गए वेतन अच्छा और उपरी आये का तो ठीकाना ही ना था व्रिद्ध मुन्शी जी को जब यह सुक संबाद मिला तो फूले ना समाए महाजन कुछ नरम पड़े कलवार की आशालता लहला हाई परोसियों के हृदय में शूल उठने लगे जाड़े के दिन थे और रात का समय नमक के सिपाही चौकिदार नशे में मस्थ थे मुन्शी वन्शी धर को यहां आए अभी च्छ महीनों से भी अधिक ना हुए थे लेकिन इस थोड़े समय में ही उन्हों ने अपनी कारे कुशलता और उत्तम आचार से अफसरों को मोहित कर लिया था अफसर लोग उन पर बहुत विश्वास करने लगे नमक के दफ्तर से एक मील पूर्व की और जमुना बहती थी उस पर नावों का एक फूल बना हुआ था दारोगा जी किवाड बंद की हुए मीठी नीद में सो रहे थे अचानक आँख खुली तो नदी के प्रवाह की जगह गाडियों की गड़गडाट और मलाहों का कुलाहल सुनाई दिया उठ बैठे इतनी रात गए गाडियां क्यों नदी के पार जाती है अवश्य कुछ ना कुछ गोलमाल है तरक ने भ्रम को पुष्ट किया वर्दी पहनी तमंचा जेब में रखा और बात की बात में घोड़ा बढ़ाए हुए पुल पर आपहुचे गाडियों की एक लंबी कतार पुल के पार जाती दिखी डांट कर पूछा किसकी गाडियां है पृष्ट संख्या आठ थोड़ी देर तक सन्नाटा रहा आदमियों में कुछ काना फूसी हुई तब आगे वाले ने कहा पंडित अलोपी दीन की कौन पंडित अलोपी दीन? दाता गंज के मुन्शी वन्शिधर चौंके पंडित अलोपी दीन इस इलाके के सबसे प्रतिष्ठित जमीदार थे लाखों रुपिय का लेन देन करते थे इधर छोटे से बड़े कौन ऐसे थे जो उनके रिणी ना हो ब्यापार भी बड़ा लंबा चौड़ा था बड़े चलते पुर्जे आदमी थे अंग्रेज अफसर उनके इलाके में शिकार खेलने आते और उनके महमान होते बारहों मास सदावरत चलता था मुन्शी जी ने पूछा गाड़ियां कहा जाएंगी उत्तर मिला कानपूर लेकिन इस प्रशन पर की इसमें क्या है सन्नाटा चा गया दारोगा साहब का संदेह और भी बढ़ा प्रिश्ट संख्या नौ कुछ देर तक उत्तर की बाट देखकर वह जोर से बोले क्या तुम सब गूंगे हो गये हो हम पूछते हैं इसमें क्या लदा है जब इस बार भी कोई उत्तर ना मिला तो उन्होंने घोडे को एक गाड़ी से मिला कर बोरे को टटोला भ्रम दूर हो गया यह नमक के ढेले थे पंडित अलोपी दीन अपने सजीले रत पर सवार कुछ सोते कुछ जागते चले आते थे अचानक कई गाड़ीवानों ने घबराए हुए आकर जगाया और बोले महराज दारोगा ने गाड़ियां रोक दी हैं और घाट पर खड़े आपको बुलाते हैं पंडित अलोपी दीन का लक्ष्मी पर अखंड विश्वास था वो कहा करते थे कि संसार का तो कहना ही क्या स्वर्ग में भी लक्ष्मी का ही राज्य है उनका यह कहना यथार्थ ही था न्याय और नीती सब लक्ष्मी के ही तो खिलोने हैं इन्हें वह जैसे चाहती है न चाती है लेटे ही लेटे गर्ब से बोले चलो हम आते हैं ऐसा कहकर पंडित जी ने बड़ी निश्चिन्तता से पान के बीड़े लगा कर खाए फिर लिहाफ ओड़े हुए दारोगा के पास आकर बोले बाबुजी आशिर्वाद कहिए हमसे काउन सा ऐसा अपराद हुआ कि गाड़ियां रोक दी गई हम ब्राह्मनों पर तो आपकी क्रिपा द्रिष्टी रहनी चाहिए वन्शिधर रूखाई से बोले सरकारी हुक्म पंडित अलोपी दीन ने हस कर कहा हम सरकारी हुक्म को नहीं जानते और ना सरकार को हमारे सरकार तो आप ही हैं हमारा और आपका तो घर का मामला है हम कभी आप से बाहर हो सकते हैं आपने व्यर्थ का कष्ट उठाया यह हो ही नहीं सकता कि इधर से जाएं और घाट के देवताव को हम भेटना चड़ावें मैं तो आपकी सेवा में स्वयम ही आ रहा था वंशी धर पर एश्वरे की मोहिनी वंशी का कुछ प्रवाव ना पड़ा इमानदारी की नई उमंग थी कड़क कर बोले हम उन नमक हरामों में नहीं है जो कौडियों पर अपना इमान बेचते फिरते हैं आप इस समय हिरासत में हैं आपका काईदे के अनुसार चालान होगा बस मुझे अधिक बातों की फुरसत नहीं है जमादार बदलू सिंग तुम इन्हें हिरासत में ले चलो मैं हुक्म देता हूँ परिष्ट संख्या 10 पंडित अलोपी दिन स्तंभित हो गए गाड़ी वानों में हलचल मच गई पंडित जी के जीवन में कडाचित यह पहला ही आउसर था कि पंडित जी को यह ऐसी कठोर बातें सुननी पड़ी बदलू सिंग आगे बढ़ा किन्तु रॉब के मारे यह साहस ना हुआ कि उनका हाथ पकड़ सके पंडित जी ने धर्म को धन का ऐसा निरादर करते कभी न देखा था विचार किया यह अभी उदंड लड़का है माया मोह के जाल में अभी नहीं पड़ा अलहर है जी जगता है बहुत दीन भाव से बोले बाबु साहब ऐसा ना कीजिये हम मिट जाएंगे इज़त धूल में मिल जाएगी हमारा अपमान करने से आपके हाथ क्या आएगा हम किसी तरह आप से बाहर थोड़ी ही है वन्शी धर ने कठोर स्वर में कहा हम ऐसी बातें नहीं सुनना चाहते अलोपी दीन ने जिस तहरे को चटान समझ रखा था वह पैरों के नीचे से खिसकता हुआ मालुम पड़ा स्वाभीमान और धन एश्वरे को कड़ी चोट लगी किन्तु अभी तक धन की सांखिक शक्ती का पूरा भरोसा था अपने मुखतार से बोले लाला जी एक हजार के नोट बावु साहब को भेंट करो आप इस समय भूखे सी हो रहे हैं वंशी धर ने गरम होकर कहा एक हजार नहीं एक लाक भी मुझे सच्चे मार्ग से नहीं हटा सकते धर्म की इस बुद्धी हीं दिर्टा और देव दुरलव त्याग पर मन बहुत जुझलाया अब दोनों शक्तियों में संग्राम होने लगा धन ने उचल उचल कर आकरमण करने शुरू कर दिये एक से पांच, पांच से दस दस से पंद्रह और पंद्रह से बीस हजार तक नौबत पहुझ गई किन्तु धर्म अलोकिक वीरता के साथ इस बहुत संख्यक सेना के संमुक अकेला पर्वत की भाती अटल अविचलित खड़ा था अलोपी दीन निराश होकर बोले अब इस से अधिक मेरा सहास नहीं आगे आपको अधिकार है वंशिधर ने अपने जमादार को ललकारा बदलू सिंग मन में दारोगा जी को गालियां देता हुआ पंडित अलोपी दीन की और बढ़ा पंडित जी घबरा कर दो तिन कदम पीछे हट गए अत्यंत दीनता से बोले बाबु साहब इश्वर के लिए मुझ पर दया कीजिए मैं पच्चीस हजार पर निप्टारा करने को तयार हूँ असंभव बात है तीस हजार पर किसी तरह भी संभव नहीं क्या चालिस हजार पर भी नहीं चालिस हजार नहीं चालिस लाख पर भी असंभव है बदलु सिंग इस आदमी को अभी अपनी हिरासत में ले लो अब मैं एक शब्द नहीं सुनना चाहता धर्म ने धन को पैरों तले कुचल डाला अलोपी डीन ने एक हृष्ट पुष्ट मनुष्य को हतकडियां लिये हुए अपनी तरफ आते देखा चारों तरफ निराश और कातर दिष्टी से देखने लगे इसके बाद एका एक मुर्चित होकर गिर पड़े दुनिया सोती थी पर दुनिया की जीव जागती थी सवेरे देखिये तो बालक बृद्ध सबके मुह से यही बात सुनाई देती थी जिसे देखिये वही पंडित जी के इस ब्योहार पर टी का टिपणी कर रहा था निंदा की बौचारें हो रही थी मानो संसार से अब पापी का नाम कट गया पानी को दूद के नाम से बेचने वाला गौाला कल्पित रोज नामचे भरने वाले अधिकारी वर्ग रेल में बिना टिकट सफर करने वाले बाबू लोग जाली दस्तावेज बनाने वाले सेठ और साहुकार सब के सब देवताओं की भाती गरदने चला रहे थे जब दूसरे दिन पंडित अलोपी दीन अभी युक्त होकर कॉंस्टेबलों के साथ हाथों में हतकडियां हृदे में गलानी और शोब भरे लजजा से गरदन जुकाए अदालत की तरफ चले तो सारे शहर में हलचल मच गई मेलों में कदाचित आँखें इतनी व्यग्र ना होती होंगी भीड के मारे छट और दिवार में कोई भेद ना रहा किंतु अदालत में पहुँचने की देर थी पंडित अलोपी दीन इस अगाध वन के सिह थे अधिकारी वर्ग उनके भक्त, अमले उनके सेवक, वकील मुखतार उनके आग्या पालक और अरदरी, चपरासी तथा चौकीदार तो उनके बिना माल के गुलाम थे प्रिश्ट संख्या बारा उन्हें देखते ही लोग चारो तरफ से दोड़े सभी लोग विस्मित हो रहे थे इसलिए नहीं कि अलोपी दीन ने क्यों यह कर्म किया बलकि इसलिए कि वह कानून के पंजय में कैसे आये ऐसा मनुष्ठ जिसके पास असाध्य साधन करने वादा धन और अनन्य वाचालता हो वह क्यों कानून के पंजय में आये प्रतेक मनुष्य उनसे साहनुभूती प्रगट करता था बड़ी तत्परता से इस आक्रमन को रोकने के निम्मित वकीरों की एक सेना तैयार की गई न्याय के मैदान में धर्म और धन में युद्ध ठन गया वन्शिधर चुपचाप खड़े थे उनके पास सत्य के सिवा ना कोई बल था ना स्पष्ट भाषन के अतिरिक्त कोई शस्त्र गवा थे किन्तु लोव से डमा डोल यहाँ तक की मुन्शी जी को न्याय भी अपनी और से कुछ खिचा हुआ दीख पड़ता था वह न्याय का दर्वार था परंतु उसके कर्मचारियों पर पक्षपात का नशाच छाया हुआ था किन्तु पक्षपात और न्याय का क्या मेल जहाँ पक्षपात हो वहाँ न्याय की कल्पना भी नहीं की जा सकती मुकदमा शीघर ही समाप्त हो गया डिप्टी मेजिस्ट्रेट ने अपनी तजवीज में लिखा पंडित अलोपी दीन के विरुद्ध दिये गए प्रमाण, निर्मूल और प्रमात्मक है वह एक बड़े भारी आदमी है यह बात कलपना के बाहर है कि उन्हों ने थोड़े लाव के लिए ऐसा दुसाहस किया हो यद्यपी नमक के दारोगा मुन्शी वन्शी धर का भी अधिक दोश नहीं है लेकिन यह बड़े खेद की बात है कि उसकी उदंडता और विचार हीनता के कारण एक भले मानुस को कष्ट जेलना पड़ा हम प्रसंद हैं कि वह अपने काम से सजग और सचेत रहता है किन्तु नमक के मुकदमे की बढ़ी हुई नमक हलाली ने उनके विवेक और बुद्धी को भष्ट कर दिया भविश्य में उसे होशियार रहना चाहिए वकीलों ने यह फैसला सुना और उचल पड़े पंडित अलोपी दीन मुस्कुराते हुए बाहर निकले स्वजन बांधवों ने रुपियों की लूट की उदारता का सागर उमर पड़ा उसकी लहरों ने अदालत की नियू तक हिला दी जब मुन्शिधर बाहर निकले तो चारों और से उनके उपर व्यंगेवानों की वर्षा होने लगी चपरासियों ने जुक जुक कर सलाम किये किन्तो इस समय एक एक कटू वाक्य एक एक संकेत उनकी गरवागनी को प्रज्वलित कर रहा था कदाचित इस मुकदमे में सफल होकर वह इस तरह अकरते हुए न चलते आज उन्हें संसार का एक खेत जनक विचित्र अनुभव हुआ न्याए और विद्वता, लंबी चोड़ी उपाधियां बड़ी बड़ी दाढ़ियां और धीले चोगे एक भी सच्चे पात्र के योग्य नहीं है वन्शी धर ने धन से बहर मोल लिया था उसका मूल ले चुकाना अनिवार्य था कठिनेता से एक सप्ताह भी न बीता होगा कि मुट्तली का परवाना आ पहुँचा कार्य परायानता का दंड मिला बेचारे भग नरिदय, शोक और खेत से व्यथित घर को चले बुढे मुन्शी जी तो पहले से ही कुडबुडा रहे थे कि चलते चलते इस लड़के को समझाया था लेकिन इसने एक न सुनी सब मनमानी करता है हम तो कलवार और कसाई के तगादे से हैं बुढ़ापे में भगत बनकर बैठें और वहाँ बस वही सूखी तनख्वा अरे हमने भी नोकरी की है और कोई ओहदेदार नहीं थे लेकिन काम किया दिल खोल कर किया और आप इमानदार बनने चले हैं घर में चाहे अंधेरा हो मस्जिद में अवर्ष्य दिया जलाएंगे खेद ऐसी समझ पर पढ़ना लिखना सब अकारत गया इसके थोड़े दिनों बाद जब मुन्शी वन्शी धर इस दुरावस्था में घर पहुंचे और बुढ़े पिताजी ने यह समाचार सुना तो सिर पीट लिया बोले जी चाहता है कि तुम्हारा और अपना सर फोड़ू बहुत देर तक पच्टा पच्टा कर हाथ मलते रहे क्रोध में कुछ कठोर बातें भी कहीं और यदि वन्शी धर वहां से टल न जाते तो अवश्य ही यह क्रोध विकट रूप धारण करता व्रिधा माता को भी दुख हुआ जगनात और रामिश्वर यात्रा की कामनाएं मिट्टी में मिल गई पत्नी ने तो कई दिनों तक सीधे मुह से बात भी नहीं की इसी प्रकार एक सप्ता बीद गया संध्या का समय था बुढ़े मुन्शी जी बैठे राम नाम की मादा जब रह थे इसी समय उनके द्वार पर सजा हुआ रत आकर रुका हरे और गुलाबी परदे पच्हिये बैलों की जोड़ी उनकी गर्दनों में नीले धागे सींगे पीतल से जड़ी हुई कई नौकर लाठियां कंधों पर रखे साथ थे मुन्शी जी अगवानी को दोड़े देखा तो पंडित अलोपी दीन है प्रिष्ट संख्या 14 जुक कर दंडवत की और लल्लो चपो की बातें करने लगे हमारा भाग्य उदै हुआ जो आपके चरण इस द्वार पर आये है आप हमारे पूज्य देवता है आपको कौन सा मुह दिखावें मुह में तो कालिख लगी हुई है किन्तु क्या करें लड़का अभागा कपूत है नहीं तो आप से क्यों मुह छिपाना पड़ता इश्वर चाहे नहीं संतान रखे पर ऐसी संतान ना दे हाँ अलोपी दीन ने कहा नहीं भाई साहब ऐसा ना कहिए मुश्य जी ने चकित होकर कहा ऐसी संतान को और क्या कहूं अलोपी दीन ने वासले पूर्ण स्वर में कहा कुल तिलक और पुरुषों की कीरती उज्ज्वल करने वाले संसार में ऐसे कितने धर्म परायन मनुश्य है जो धर्म पर अपना सब कुछ अरपन कर सके पंडित अलोपी दीन ने वन्शी धर से कहा दारोगा जी इसे खुशामत न समझे खुशामत करने के लिए मुझे इतना कष्ट उठाने की जरूरत न थी उस रात को आपने अधिकार बल से मुझे अपनी हिरासत में लिया था किन्तो आज मैं सुच्छा से आपकी हिरासत में हूँ मैंने हजारों रईस और अमीर देखे हजारों उच्च पदाधी कारियों से काम पड़ा किन्तो मुझे परास्त किया तो आपने मैंने सब को अपना और अपने धन का गुलाम बना कर छोड़ दिया मुझे आग्या दीजिये कि आप से कुछ विनाय करूं वन्शी धर ने आलोपी दीन को आते देखा तो उठकर सतकार किया परंतु स्वभिमान सहित समझ गए कि यह महाशे मुझे लज्जित करने और जलाने आये है क्षमा प्राथना कर चेश्टा नहीं की वरन उन्हें अपने पिता की यह ठकुर सुहाती की बात अस्तहियसी प्रतीत हुई पर पंडित जी की बातें सुनी तो मन का मैल मिट गया पंडित जी की ओर उरती हुई द्रिष्टी से देखा सद्भाव जलक रहा था गर्ब ने अब लज्जा के सामने सर जुका दिया शर्माते हुए बोले यह आपकी उदारता है जो ऐसा कहते है मुझसे जो कुछ अभिने हुई है उसे क्षमा कीजिए मैं धर्म की बेडी में जकड़ा हुआ था नहीं तो वैसे मैं आपका दास हूँ जो आग्या होगी वह मेरे सिर्माते पर अलोपी दीन ने विनीत भाव से कहा नदी तट पर आपने मेरी प्राथना स्विकार नहीं की थी परंतो आज स्विकार करनी पड़ेगी प्रिष्ट संख्या पंद्र वन्शिधर बोले मैं किस योग्य हूँ किन्तु जो कुछ सेवा मुझसे हो सकती है उसमें कोई तूटी ना होगी अलोपी दीन ने एक स्टांप लगा हुआ पत्र निकाला और उसे वन्शिधर के सामने रख कर बोले इस पद को स्विकार कीजिए और अपने हस्ताक्षर कर दीजिए मैं ब्राह्मन हूँ जब तक सवाल पूरा न कीजिएगा द्वार से ना हटूंगा मुन्शि वन्शिधर ने उस कागज को पढ़ा तो कृतग्यता से आँखों में आशू भर आए पंडित अलोपी दीन ने उनको अपनी सारी जायदाद का स्थाई मैनेजर नियत किया था चह हजार वार्शिक वेतन के अतिरिक्त रोजाना खर्च अलग सवारी के लिए घोड़े रहने को बंगला नौकर चाकर मुफ्त कमपित स्वर में बोले पंडित जी मुझ में इतनी सामर्थे नहीं है कि मैं आपकी उदार्था की प्रशनसा कर सकूँ परंतु मैं ऐसे उच्च पद के योग्य नहीं हूँ अलो पी दीन हसकर बोले मुझे इस समय एक अयोग्य मनुष्य की ही जरूरत है वन्शी धर ने गंभीर भाव से कहा यो मैं आपका दास हूँ आप जैसे कीर्तिवान सज्जन पुरुष की सेवा करना मेरे लिए सवभाग्य की बात है परंतु मुझ में ना विद्या है ना बुद्धी ना वह सवभाव जो इन तुटियों की पूर्ती कर देता है ऐसे महानकारे के लिए एक बड़े मर्मग्य अनुभवी मनुष्य की जरूरत है अलो पी दीन ने कलम दान से कलम निका दी और उसे वन्शिधर के हाथ में दे कर बोले ना मुझे विद्वता की चाह है ना अनुभव की ना मर्मग्यता की ना कारे कुशलता की इन गुणों के महत्तों का परीचे मैं खूब पाचुका हूँ अब सवभाग्य अस्तू अवसर ने मुझे वह मोती दे दिया है जिसके सामने योग्यता और विद्वता की चमक फीकी पड़ जाती है यह कलम लीजिए अधिक सोच विचार ना कीजिए दस्तखत कर दीजिए परमात्मा से यही प्रार्थना है कि वह आपको सदयो वही नदी के किनारे वाला बे मुरवत उदंड कठोर परंतु धर्मनिष्ठ दारोगा बनाए रखे प्रिष्ट संख्या सोलह वन्शी धर की आँखें डबडबा आई हृदय के संकुचित पात्र में इतना एहसान न समा सका एक बार फिर पंडित जी की और भक्ती और शद्धा की द्रिष्टी से देखा और कापते हुए हाद से मेनेजरी के कागज पर हस्ताक्षर कर दिये अलोपी दीन ने प्रफुलित होकर उन्हें गले लगा लिया अभ्यास पाठ के साथ एक, कहानी का काउन सा पात्र आपको सर्वाधिक प्रभावित करता है और क्यों? दो, नमक का दारोगा कहानी में पंडित अलोपी दीन के व्यक्तित्व के काउन से दो पहलू या पक्ष उभर कर आते हैं तीन, कहानी के लगभग सभी पात्र समाज की किसी ना किसी सच्चाई को उजागर करते हैं निम्न लिखित पात्रों के संदर्भ में पाठ से उस अंश को उध्रित करते हुए बताईए कि वह समाज की किस सच्चाई को उजागर करते हैं क, व्रिद्ध मुन्शी ख वकील ग शहर की भीड चार निम्न पंक्तियों को ध्यान से पढ़िए नौकरी में ओहदे की और ध्यान मत देना यह तो पीर का मजार है निगाह चढ़ावे और चादर पर रखनी चाहिए ऐसा काम ढूणना जहां कुछ उपरी आये हो मासिक वेतन तो पूर्ण मासी का चांद है जो एक दिन दिखाई देता है और घटते घटते लुप्त हो जाता है उपरी आये बहता हुआ स्रोत है जिससे सदय और प्यास बुझती है वेतन मनुष्य देता है इसी लिए उसमें व्रिध्धी नहीं होती उपरी आमदनी इश्वर देता है इसी से उसकी बरकत होती है तुम स्वयम विद्ध्वान हो तुम्हें क्या समझाऊं कर यह किसकी उक्ती है ख मासिक वेतन को पूर्ण मासी का चांद क्यों कहा गया है गर क्या आप एक पिता के इस वक्तब्य से सहमत है पाँच नमक का दारोगा कहानी के कोई दो अन्यशीर्शक बताते हुए उसके आधार को भी स्पष्ट कीजिए प्रिश्ट संख्या सत्रह चे, कहानी के अन्त में अलोपी दीन के वन्शीधर को मैनेजर न्यूक्त करने के पीछे क्या कारण हो सकते है तरक सहित उत्तर दीजिए आप इस कहानी का अन्त किस प्रकार करते पाठ के आसपास एक, दारोगा वन्शीधर गैर कानूनी कारियों की वज़े से पंडित अलोपी दीन को गिरफतार करता है लेकिन कहानी के अन्त में इसी पंडित अलोपी दीन की सहरिदयता पर मुग्ध होकर उसके यहां मैनेजर की नौकरी को तयार हो जाता है आपके विचार से वन्शीधर का ऐसा करना क्या उचित था आप उसकी जगा होते तो क्या करते दो नमक विभाग के दारोगा के पद के लिए बड़े बड़ों का जी ललचाता था वर्तमान समाज में ऐसा काउन सपद होगा जिसे पाने के लिए लोग लालाईत रहते होंग चार पढ़ना लिखना सब अकारत गया व्रिद्ध मुन्शी जी द्वारा यह बात एक विशिष्ट संदर्व में कही गई थी अपने निजी अनुभवों के आधार पर बताईए क जब आपको पढ़ना लिखना व्यर्थ लगा हो ख जब आपको पढ़ना लिखना साथक लगा हो गः पढ़ना लिखना को किस अर्थ में प्रयुक्त किया गया होगा साक्षर्ता अथ्वाशिक्षा क्या आप इन दो बातों को समान मानते हैं पांच, लड़कियां हैं, वह घास फूस की तरह बढ़ती चलियाती है यह वाक्य समाज में लड़कियों की स्थिती की किस वास्तविक्ता को प्रगट करता है छे, इसलिए नहीं कि अलोपी दीन ने क्यों यह कर्म किया, बलकि इसलिए कि वह कानून के पंजे में कैसे आए ऐसा मनुष्य जिसके पास असाध्य साधन करने वाला धन और अनन्ने वाचालता हो, वह क्यों कानून के पंजे में आए प्रते एक मनुष्य उनसे साहनुभूती प्रगट करता था अपने आसपास अलोपी दीन जैसे ब्यक्तियों को देख कर आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी उपर्युक्त टिपणी को ध्यान में रखते हुए लिखें समझाईए तो जरा एक नौकरी में ओहदे की ओर ध्यान मत देना यह तो पीर का मजार है निगाह चाहावे और चादर पर रखनी चाहिए दो इस विस्तृत संसार में उनके लिए धैरे अपना मित्र बुद्धी अपनी पत्थ प्रदर्शक और आत्मावलंबन ही अपना सहायक था तीन तर्क ने भ्रम को पुष्ट किया चार न्याय और नीती सब लक्ष्मी के ही तो खिलोने हैं इन्हें वह जैसे चाहती है ना चाहती है पांच दुनिया सोती थी पर दुनिया की जीव जागती थी छे खेद ऐसी समझ पर पढ़ना लिखना सब अकारत गया साथ धर्म ने धन को पैरों तले कुचल डाला आठ न्याय के मैदान में धर्म और धन में युद्ध ठन गया भाषा की बात एक भाषा की चित्रात्मक्ता, लोकोक्तियों और महावरों के जानदार उपयोग तथा हिंदी उर्दू के साजह रूप एवं बोल चाल की भाषा के लिहाज से यह कहानी अद्भूत है कहानी में से ऐसे उधारन चांट कर लिखिए और यह भी बताईए कि इनके प्रयोग से किस तरह कहानी का कथ्थे अधिक असरदार बना है कहानी में मासिक वेतन के लिए किन-किन विशेशनों का प्रयोग किया गया है इसके लिए आप अपनी ओर से दो-दो विशेशन और बताईए साथ ही विशेशनों के आधार को तर्क सहित पुष्ट कीजिए अब आप किसी अन्य संदर्व में इन भाशिक अभिव्यक्तियों का प्रयोग करते हुए समझाईे चर्चा करें इस कहानी को पढ़कर बड़ी बड़ी डिग्रियां, न्याई और विद्वता के बारे में आपकी क्या धाराना बनती है वर्त्मान समय को ध्यान में रखते हुए इस विशय पर शिक्षकों के साथ एक परीचर्चा आयोजित करें प्रिष्ट संख्या उननीस शब्द छवी बरकंदाजी यानि बंदूक लेकर चलने वाला सिपाही या चोगिदार सदावरत यानि हमेशा अन बांटने का वरत मुखतार यानि कलक्तरी में वकील से कम दर्जे का वकील अलोकिक यानि दिखाई न देने वाला कातर यानि परिशान या दुखी अमले कर्मचारी मंडल या नौकर चाकर अर्दली या ओर्डरली यानि किसी बड़े अपसर के साथ रहने वाला खास चपरासी तजवीज यानि राय या निर्ने अकारत यानि व्यर्थ पचहिये या अर्दली या को कर्णे要श्यश्वी